नमस्कार, कैसे हैं आप? जब आपकी तारीफ दुनिया करने लगे तो पता चलता है कि आपका कद क्या हो चुका है। अपनी तारीफ तो हर कोई करता है। एक व्यक्ति जो मोदी सरकार में है लेकिन उसकी चर्चा अक्सर नहीं होती, लेकिन प्रधानमंत्री narendra modi को विश्व भर में जयकार कराने वाला कौन है? वो जय शंकर, जिसकी तारीफ दुश्मन राष्ट्र के पूर्व प्रधानमंत्री चीख चीख कर करते हैं। प्रधानमंत्री रहे इमरान खान तकरीर के दौरान ये कहते हैं कि भारत कैसे बदल गया है। ये इमरान खान क्रिकेट मैच के दौरान जब क्रिकेट में कप्तान हुआ करता था तब भी भारत के खिलाफ जहर उगलता था। कश्मीर का फैसला क्रिकेट के ग्राउंड में हो जाए ऐसा जहर पालता था। जब प्रधानमंत्री बना गिड़गिड़ाता रहा भारत से संबंध बनाने के लिए। मोदी ने जब कभी मिलने का अवसर नहीं दिया तो फिर प्रताड़ित महसूस करने लगा, लेकिन फिर भी जहर उगलना नहीं छोड़ता था। लेकिन यही इमरान खान भारत के बारे में क्या बोलने लगा, खास करके भारत के विदेश मंत्री जय शंकर के बारे में। जरा सुनिए इमरान खान को।
हिंदुस्तान रूस से 40% कम कीमत पे तेल ले रहा है। मैं चाहता था कि हमने जो 20 लाख टन गंदम खरीदनी है हम रूस से सस्ते दाम पे लें। उनके सदर पुतिन से मैंने बात की थी, वो तैयार थे हमारी मदद करने के लिए। हमने गैस लेनी थी आगे जाके रूस से, तो वो इतना नाराज हुए कि जनाब इमरान खान को हटा दो, इसने हमारा हुक्म नहीं माना। अब मैं आपको दो, दो मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स दिखाना चाहता हूं। पहले हिंदुस्तान का फॉरेन मिनिस्टर, उसको हुक्म दिया, उसको कहा कि जनाब आप रूस से तेल ना खरीदें। अब ये गौर से सुने, हिंदुस्तान अमेरिका का स्ट्रेटेजिक एलाय है, हमारा कोई अमेरिका के साथ अलायंस नहीं है। हिंदुस्तान अमेरिका का स्ट्रेटेजिक एलाय है।
और उनको जब अमेरिका ने कहा कि आप रूस से तेल ना खरीदें तो उनके फॉरेन मिनिस्टर ने क्या कहा, ये देखें।
By purchasing oil uh, for national interest, um, India is being asked, are you funding this war?
Tell me if buying Russian gas is not funding the war? I mean, why is it, it's only Indian money and uh, oil coming to India which funds, but it's not gas coming to Europe which funds? I mean, look, somewhere, I mean, let's, let's be a little even-handed out here. If, if uh, countries in Europe and the West and the United States are so concerned, why don't they allow Iranian oil to come into the market? Why don't they allow Venezuelan oil to come into the market? I mean, they've squeezed every other source of oil we have. And then say, okay, guys, you must not go into the market and get the best deal for your people.
सुना, मैं जिनको समझ नहीं आए मैं समझाऊं। ये फॉरेन मिनिस्टर को उन्होंने कहा कि रूस से तेल ना खरीदो। उसने आगे से कहा तुम कौन होते हो मैं कहने वाले, यूरोप खरीद रहा है तेल उनसे, हमारे लोगों की जरूरत है, हम खरीदेंगे। ये होता है आजाद मुल्क। हमारे जब इनको ये जो इंपोर्टेड हुकूमत ये जब आई तो हमने उनसे बात कर ली थी रूसियों से सस्ता तेल खरीदने की, लेकिन इनकी हिम्मत नहीं थी।
जी, प्रधानमंत्री इमरान खान ये कहते हैं कि जयशंकर जो इसका विदेश मंत्री है ये तय करने लगा है, भारत वो हैसियत पा लिया है कि वो कहता है कि मैं किससे क्या सौदा करूंगा ये मैं तय करूंगा। दरअसल विदेश मंत्री S Jaishankar Indian foreign service के अधिकारी रहे, कई देशों में उच्चायुक्त रहे, अमेरिका में, चाइना में, ऑस्ट्रेलिया में, गल्फ कंट्रियों में। और एक शांत प्रवृत्ति के अधिकारी जयशंकर सुषमा जी की दौर में, जब सुषमा जी विदेश मंत्री थे तो उनके विदेश सचिव हुआ करते थे। एस जयशंकर को लोग उनकी सौम्यता के लिए जानता था और पूरा क्रेडिट सीधे सुषमा स्वराज को जाता था। आज जैसे विश्व में जब भारत के प्रधानमंत्री का पताका फहरा रहा है तो वो पूरा क्रेडिट narendra modi को ही तो जाता है। लेकिन क्या narendra modi के लिए वो पूरा स्क्रिप्ट सही मायने में एस जयशंकर ये लिखते हैं? अब ये बात सिर्फ इमरान खान तक ही नहीं है। भारत के इस विदेश में बढ़ते ताकत की तारीफ पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान के कट्टर दुश्मन और उनके पार्टी के विपक्ष में खड़े रहने वाले नवाज शरीफ को भी सुन लीजिए। नवाज शरीफ भी क्या कह रहे हैं।
आज हिंदुस्तान चांद पे चला गया है, जी ट्वेंटी की मीटिंग्स वहां होती हैं। ये तो सब कुछ हमें करना चाहिए था।
ये तो हमारी हमारी तकदीर में होना चाहिए था, ये तो हमारी किस्मत में होना चाहिए था कि हम ये करते। वाजपेयी साहब जब वज़ीर आज़म बने तो एक बिलियन डॉलर हिंदुस्तान के खजाने में नहीं था, लेकिन आज उनके पास 600 बिलियन डॉलर जो है ना वो कहां से आ गया है? और हम एक एक बिलियन डॉलर आज भी मुल्क मुल्क जाके मांग रहे हैं। क्या इज्जत है हमारी आज, उनकी नजरों में भी क्या इज्जत है? चाइना से हम मांगते हैं, अरब मुल्कों से हम मांगते हैं, हमारा वज़ीर आज़म जाके उसको मजबूर होता है वो मांगने के लिए।
पाकिस्तान के दो प्रधानमंत्री इस तरह भारत का गुणगान करें, दोनों अलग-अलग पार्टियों के विरोधी दल में खड़े रहने वाले, तो ये समझा जा सकता है कि सचमुच भारत बदल गया है। दुनिया के रंगमंच पर भारत जो प्ले कर रहा है, जो प्रदर्शन कर रहा है, वो इजराइल के मामले में भी दिखा है। पहली बार भारत किसी इंटरनेशनल मामले में घटना के दो घंटे के भीतर ही अपना पक्ष रहता है, रखता है। हमास के आतंकी संगठन जब इजराइल पर आतंकी हमला करते हैं तो भारत खुल करके कहता है कि भारत आतंकी संगठन हमास के खिलाफ है और मित्र इजराइल के साथ खड़ा है। भारत ने इतिहास में इस तरह की पहल कभी नहीं की। तब समझ में आता है कि इसके पीछे का खेल क्या है। दरअसल पहली बार भारत ने इजराइल के पक्ष में अपने आप को खड़ा किया है, जो इजराइल हर विपदा में भारत के साथ रहा। दुनिया भर के तमाम देश कोई भी फैसले तभी करते हैं जो उस लोकतांत्रिक देश जब उसकी जनता उसके साथ होती है। भारत की जनता हमेशा से इजराइल के साथ रही, लेकिन जो बहुसंख्य जनता इजराइल के साथ रही वो बटी रही, लेकिन एक कौम जो संगठित रहा वो इस्लामिक कट्टरता के कारण फिलिस्तीन की जैसे आतंकी संगठन के साथ। यही कारण है कि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के दौर में भारत फिलिस्तीन के साथ रहा। उनके बेटे राजीव गांधी के दौर में भी यासर अराफात आते थे और यहां से जाकर के मौज करके चले जाते थे। यासर अराफात और उनके देश फिलिस्तीन ने कभी भी कश्मीर के मुद्दे पर भारत का साथ नहीं दिया, लेकिन जिस इजराइल को भारत ने कभी साथ नहीं दिया, उस इजराइल ने हर समय कश्मीर के मामले पर भारत का साथ दिया। इसी स्थिति को भांपते हुए जयशंकर ने नई स्क्रिप्ट लिखी संभव। और जिस इजराइल के साथ आज भारत खड़ा है, उस इजराइल के साथ दुनिया के तमाम ताकतवर देश खड़े हैं। ये सब क्या यूं ही है या इसके पीछे एस जयशंकर की भूमिका है?
अब मैं क्यों कह रहा हूं कि कोई भी दुनिया का देश यूं ही कुछ भी नहीं करता। दुनिया का कोई भी राष्ट्र यूं ही कोई फैसला नहीं लेता, लोकतांत्रिक राष्ट्र। अभी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन सीधे तौर पर एंट्री मार गए इजराइल में। क्यों? अमेरिका का सत्ता और विपक्ष दोनों पॉलिटिकल पार्टी इजराइल के साथ है, क्योंकि वहां की जनता इजराइल के साथ। जूरिस्ट जो हैं, यहूदी जो हैं, वो बहुत बड़ी संख्या में अमेरिका में हैं और बहुत पैसे वाले हैं, बहुत प्रभावशाली हैं। इसीलिए वहां के लोकतांत्रिक सरकार की मजबूरी है इजराइल के साथ होना। और भारत में, भारत में भी अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप जब कहते हैं अब की बार ट्रंप सरकार, तो वो कहते हैं कि मैंने ये नारा अब की बार मोदी सरकार के तर्ज पे दिया है और एनआरआईज के बीच में दिया है। दरअसल अमेरिका को पता है कि भारतीय जो एनआरआई हैं वो अमेरिका में कितनी ताकत रखते हैं। जब डोनाल्ड ट्रंप गए तो भारत में मोदी विरोधी ये कहते नजर आ रहे थे कि अब ट्रंप तो मोदी के साथ थे, जो बाइडन वामपंथी विचारधारा के हैं, जो बाइडन मोदी के साथ नहीं होंगे, मोदी अब मोदी का हाल बेहाल होगा। लेकिन बाइडन ने ट्रंप से ज्यादा मोदी का सम्मान बढ़ाया और विश्व मंच पर प्रधानमंत्री मोदी को तमाम नेताओं के बीच ये कह दिया कि प्लीज मुझे अपना ऑटोग्राफ दे दीजिए, हमारे देश में तो आप चुनाव लड़ेंगे तो आप वहां से जीत जाएंगे। जो बाइडन यूं ही कुछ भी नहीं कह रहे थे, डेमोक्रेटिक कंट्री में कुछ भी यूं ही नहीं होता। बाइडन जानते हैं कि पाक-, हिंदुस्तान की जनता अमेरिका में कितना प्रभावशाली है और मोदी यदि इस भारत के प्रचंड बहुमत से जीते हुए नेता हैं तो उसका असर इंडियन जो अमेरिका में रह रहे हैं उस पर भी पड़ेगा। यूं ही नहीं, पपुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री पांव छू लेते हैं प्रधानमंत्री मोदी के। यूं ही नहीं, ऑस्ट्रेलिया समेत तमाम देशों के नेता मोदी का जयकारा करते हैं। तो क्या इसके पीछे स्क्रिप्ट, इसके पीछे की बैटिंग भूमिका एस जयशंकर की है? आप उसे यूं समझिए। जो बात प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान कह रहे थे कि तेल की खरीदारी में भारत ने स्पष्ट किया कि भारत का जो हित होगा वही हम करेंगे, ये बात जयशंकर ने विश्व मंच पे कहा जब उन पे दबाव बना कि आप रूस के साथ सौदा नहीं करेंगे क्योंकि रूस को यूरोपीय कंट्री ने डिस्कनेक्ट कर दिया है, उसे, उसे अछूत घोषित कर दिया है। लेकिन भारत ने क्या था कि हमें अपना सौदा जिसके साथ सस्ता पड़ेगा, हमारे लिए इंडिया फर्स्ट है। यही जयशंकर की रणनीति है जिसे मोदी ने फ्री हैंड खेलने के लिए दिया। जानते हैं क्या हुआ? दरअसल वही जयशंकर जिन्होंने रूस के साथ ये कच्चे तेल का सौदा किया था, उसी ने कच्चे तेल का सौदा तोड़ दिया रूस के साथ। इसलिए क्योंकि रूस ने उसकी कीमत प्रति बैरल बढ़ा दी।
रूस ने बड़े पैमाने पर एक ब-, एक बैरल जो 20 डॉलर में के डिस्काउंट पे दे रहा था, रूस ने उसे 3 से 4 डॉलर डिस्काउंट कर दिया। और जब भारत ने ले लेना बंद कर दिया, आयात करना बंद कर दिया, तो उसने कहा कि हम 50% छूट देंगे, मतलब 3% को 6%, जो प-, जो पहले इतने बड़े पैमाने पे छूट दे रहा था रूस, उसे उसने कम करने की कोशिश की। तो भारत ने तय किया कि अब वो कच्चा तेल अरब कंट्री के बदले, रूस के बदले अमेरिका और इराक से लेगा, उसे जहां से सस्ता पड़ेगा वहां से लेगा। दरअसल रूस आर्थिक बदहाली के कगार पे है, है इस लड़ाई को, यूक्रेन के साथ लड़ाई लड़ते लड़ते। ऐसे में भारत ने उसके, उसे एक मजबूत आर्थिक आधार दिया था। ये आर्थिक आधार इसलिए भारत ने दिया ताकि मित्र राष्ट्र को मजबूती भी मिल सके और भारत को कुछ सस्ता कच्चा तेल भी मिल सके। उस सस्ते कच्चा तेल से अपनी रिफाइनरी में साफ करा करके भारत यूरोपियन कंट्रियों को बेच रहा था। भारत अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत कर रहा था और रूस की भी आर्थिक स्थिति मजबूत कर रहा था, क्योंकि रूस का रूबल जो रुपया है उसे यूरोपीय कंट्री स्वीकार नहीं कर रहे थे। ऐसे में रूस भारत के साथ तेल का व्यापार रुपए में कर रहा था, तो रूस को भी फायदा था और भारत को तो था ही था। दरअसल ये चीजें बताती है कि किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय पटल पर जयशंकर ने भूमिका निभाई है, चाहे वो इजराइल का मामला हो, तेल का मामला हो या फिर जी ट्वेंटी का। कहते हैं जी ट्वेंटी के मामले में भी एस जयशंकर ने बड़ी भूमिका निभाई। ये एस जयशंकर का ही प्लान था कि कैसे अफ्रीकी कंट्री को जी ट्वेंटी में जोड़ा जाए। जो अफ्रीकी कंट्री चाइना की तरफ भाग रहे थे उसे भारत की तरफ मोड़ा गया। ये सब कुछ तभी हो पाता है जब प्रधानमंत्री मोदी अपने मंत्री को फ्री हैंड खेलने को देते हैं। दरअसल एस जयशंकर narendra modi के चयन है। एक फॉरेन सर्विस के अधिकारी को देश का सीधे विदेश मंत्री बना देना सामान्य बात भी तो नहीं। ये बिल्कुल उस स्टाइल में है कि जब आप भरोसा करते हैं अपने कनिष्ठों पे, अपने सबॉर्डिनेट पे, तो फिर वो कुछ कर दिखाता है। कहते हैं प्रभु राम से अक्सर ये सीख लेनी चाहिए कि कैसे वो भरोसा करते थे हनुमान पे कि हनुमान ये कर लेंगे, कैसे वो अपनी पूरी सेना पर, जिनका कोई अतीत ऐसा नहीं था लड़ने का, युद्ध लड़ने का, उस सब पे भरोसा किया। और एक तरह से मैनेजमेंट की यही बड़ी सीख है। प्रधानमंत्री ने जिस तरह का चयन एस जयशंकर का किया और उसके बाद उसे उन्हें फ्री हैंड खेलने को दिया, उससे जी ट्वेंटी की सफलता सामने दिखाई दे रही है।
यूक्रेन और रूस की लड़ाई के बीच में भारत का वजूद जो दिखा है वो सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी के कारण नहीं, हर कुछ मोदी नहीं कर सकते। यूक्रेन और रसिया में भारत का तिरंगा लेकर चलने वाले पूरी छूट महसूस करते थे, लेकिन दूसरे राष्ट्र के लोगों के लिए परेशानी का सबब ये सब कुछ यूं ही नहीं हुआ। तो अब देखिए कि जिस तरह से ओपेक देश जो तेल आयातक देश है, तेल निर्यातक देश है, वो तेरह सऊदी अरब समेत जो तेरह देश हैं उनकी भी नहीं चली। भारत ने रूस से लेना शुरू किया और जब रूस ने तेल की कीमत बढ़ा दी तो भारत ने वहां से भी अपना स्टैंड क्लियर किया कि हमें जहां सस्ता पड़ेगा वहां से लेंगे, और रूस को साफ कर दिया कि हम अभी विचार करेंगे कि आपसे हमारा व्यापार तेल का रहे या ना रहे। रसिया को भी सोचने पर मजबूर होना पड़ेगा कि विपदा में जब भारत ने उसके साथ दिया तो भारत के साथ ऐसी सौदेबाजी उसे नहीं करनी। भारत का विश्व पटल पर स्टैंड बताता है कि ये बदला हुआ भारत और ये भारत पूरी तरह से बदल चुका है। ये भारत यूं ही नहीं बदला, तुष्टीकरण के नशे में गांधी के दौर से चलता भारत अब मोदी के दौर में कैसे बदला है, इसकी एक बानगी आपको 1980 की एक कहानी यदि सुनाओ तो पता चल जाए। यासर अराफात उस समय भी फिलिस्तीन के नेता थे और श्रीमती इंदिरा गांधी हार से परेशान होकर के 1980 में मध्यावधि चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे। यासर अराफात भारत आए थे और भारत जब आए उस समय जनता पार्टी की सरकार थी, मध्यावधि चुनाव होना था। इंदिरा गांधी उन्हें लेकर के जामा मस्जिद के इलाके में चली गई। कहते हैं वहां यासर अराफात ने जामा मस्जिद इलाके से कहा कि मैं फिलिस्तीन में निश्चिंत रहता हूं क्योंकि मुझे लगता है कि मेरी बहन भारत में हमारे लिए काम कर रही है। यासर अराफात के इस भाषणबाजी से दोनों ने पॉलिटिकल फायदे पहुंच लिए। यासर अराफात ये कहते दिखाते हुए कि इंडिया उसके साथ है, विश्व को मैसेज दिया और इंदिरा ने यासर अराफात से ये बात कहवा करके तुष्टिकरण के पूरे वोट को एकत्रित करवा लिया। ये जानते हुए कि इजराइल ने हर विपदा में भारत का साथ दिया, 1971 में भी भारत का साथ दिया था, इंदिरा उसे भूल गई और उस इजराइल के दुश्मन राष्ट्र आतंकी संगठन फिलिस्तीन के आतंकी संगठन के साथ खड़ी हुई। ये इसलिए क्योंकि इंदिरा गांधी को पता था कि तुष्टिकरण का वोट इजराइल के खिलाफ है और, और फिलिस्तीन के साथ है, ठीक उसी ढंग से जैसे खिलाफत आंदोलन का खेल हुआ था गांधी के दौर में। यासर अराफात यहां से चले गए और वापस जब भी आए यहां खूब सम्मान मिला, लेकिन उस यासर अराफात ने हमेशा कश्मीर के मुद्दे पर भारत की खिलाफत की।
लेकिन चूंकि मुसलमानों का थोक वोट यासर अराफात के साथ खड़े होने से यदि इंदिरा को मिलता था तो वो स्वीकार्य था। आज बदला हुआ भारत है और उस वो भारत जग गया है, उसे उसकी निष्ठा जग गई है, उस उसके अंदर का दोगलापन एक तरह से मर गया है कि जो आपके साथ खड़ा होता था आप उसे धोखा देते थे। तो इस बदले भारत के चरित्र को मोदी जानते हैं। मोदी यूं ही इजराइल के साथ नहीं है, व्यक्तिगत कुछ भी नहीं होता। मोदी जानते हैं कि बदला हुआ भारत नैतिक है और वो जानता है कि जिसने उसे साथ दिया है वो उसके साथ खड़ा हो। बदला हुआ भारत ये जानता है कि उसके लिए बेहतर क्या है और इसीलिए विश्व मंच पर भारत बेहतर सौदा कर पाता है। यूं ही नहीं भारत दुनिया का पांचवां आर्थिक महाशक्ति बनता जा रहा है। इस बदले हुए भारत में मोदी की जो जय जयकार हो रही है, क्या सचमुच उसके पीछे जयशंकर हैं? यह अपने आप में चिंतन का विषय है। जयशंकर इसे क्रेडिट नहीं लेते और लेकिन मोदी ये संकेत देते हैं कि वो भारत के अब तक के सबसे बेहतरीन विदेश मंत्री यूं ही नहीं हैं। मोदी के इस नवरत्न में, इस के शानदार हीरे के संदर्भ में आपको यह विश्लेषण कैसा लगा जरूर साझा कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।